आज राजस्तान और संडाइजर सेदराबाद की खिलाफ मुकादला है संज्यू सेमसन चाहते हैं कि इस बार राजस्तान रोयल्स की टीम आईपिल 2022 में नीडर होकर खेले राजस्तान ने पिछले 13 से खिताब नहीं जीता केवल 2008 में ये किताब जीतने में काम्याब हुई और ये भी तुका ही माना जा रहा है क्योंकि उसके बाद राजस्तान रोयल्स की परफॉर्मेंस कभी भी दमदार टीम वाली साबित नहीं हुई इस सीजन में राजस्तान के पास कुछ अच्छे खिलाडी है जिसमें जौस बटलर, देवदत पडिकल, रविंदर चन अश्विंग, ट्रेंट बॉल्ट, युजवेंदर चेहल जैसे इंटरनेशनल सीतारे भी शामिल है राजस्तान को मंगलवार को संराइजर सेदराबाद के खिलाफ मुकाबला करना है जो आईपेल 2022 सीजन का उनका पहला मैच होगा इस मैच में पहले संजू सैंसन ने कहा कि टीम में कुछ नए खिलाडी आई हमारे लिए महतोपुर्ण है सब कुछ जान पैचान लिया जाए संजू ने सोवार को एक वर्चुल प्रेस कॉन्फरेंस में का कि हम निश्चिन तोर पर दो से तीन सीजन में काफी कुछ सीख चुके है हमने कुछ विकल्पों पर विचार किया हमारे पास काफी अच्छी निलामी रही जिसके चलते टीम बढ़िया है सब वही सैंसन को लगता है कि राजिस्तान रोयल्स के पास इस बार काफी विविदता है उन्होंने का कि हमारे पास भारती और इंटरनेशनल स्टार है ये काफी लंबा टूनामेंट है हमने अपनी टीम के खिलाडियों के माइंड सेट, फिटनेस और फॉर्म को समझना होगा लेकिन हमारे पास खिलाने के लिए भहुत से विकल्प है सैमसन ने कहा कि टीच्वेंटी फॉर्मेट हमेशा नीडर होकर खेलना होगा इस तनेस के खिलाड़ी इस बार टीम का हिस्सा है ऐसे में हम बाहर जाएंगे और खुद का परदर्शन करेंगे वहीं सैमसन आगे कहते हैं कि हमने जो भी बात लसित से की है वह चीजों का काफी अलसान रखते हैं और ये सब गेंदबाचों को काफी सपश्टता देता है